Good morning students, आज हम सॉल्व करने वाले हैं question number 11 from exercise 14, chapter, uh, height and distance from R.S Aggarwal CBSE board for class 10th। ठीक, आइए पहले क्वेश्चन को पढ़ लें। Two poles of equal heights are standing opposite to each other on either side of the road which is 80 metre wide. ठीक है ना। From a point P between them on the road, the angle of elevation of the top of one pole is 60 degree and the angle of depression from the top of another pole P is 30 degree. Find the height of each pole and the distance of the point P from the poles. ठीक है ना, तो हमें पोल्स की हाइट पता करनी है और डिस्टेंस ऑफ पॉइंट, uh, P, ठीक है ना, फ्रॉम द पोल्स। देखिए पहला तो क्या, क्या कहा है, two poles of equal heights, यानी हम एक पोल की हाइट निकाल लेंगे तो दूसरी पोल्स की हाइट ऑटोमेटिकली आ जाएगी ना। आइए फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए एक मेरा ये है, दूसरा मेरा ये है, ठीक ना। फिर क्या है, are standing opposite to each other, तो ये अपोजिट टू ईच अदर है on either side of the road, ठीक है ना। <clears throat> इसको मैं ज्वाइन कर देता हूँ स्टूडेंट, ये हो गया, ठीक। अब क्या बोल रहा है, ये रोड जो है देखिए विच इज़ 80 मीटर वाइड, यानी ये मेरा क्या है स्टूडेंट, ये पूरा मेरा 80 है, क्या है, 80 मीटर है। फिर क्या बोल रहा है, <coughs> from a point P between them on the road, अब इनके बीच में कोई पॉइंट पी है तो ये पॉइंट हमने मान लिया पी है, ठीक, पी पॉइंट है, तो चलिए इसको यहाँ पे हम पी मार्क कर देते हैं, ठीक। The angle of elevation of top of one pole, तो इसको हम लोग ऐसे मिला दें स्टूडेंट, देखिए ये है, ठीक। तो इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये कितना है, 60 डिग्री, तो हमने इसको मार्क कर दिया 60 डिग्री, ठीक। दूसरे में क्या बोल रहा है, and the angle of depression of the top of another pole P six thirty degree. Angle of depression क्या है स्टूडेंट, देखिए टॉप से हम जब ऑब्जर्व करेंगे नीचे की तरफ तो वहाँ से जो एंगल बनेगा वो एंगल ऑफ डिप्रेशन है, यानी ये इसके एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है ना, इमेजिनरी लाइन है। अब देखिए ये एक पैरेलल लाइन है, यानी यहाँ से नीचे की तरफ देखेंगे तो जो एंगल बनता है, तो क्योंकि ये 90 है तो ये मेरा स्लांट हाइट हो जाएगा, ठीक है ना, ये तो ये हो गया है। तो ये जो एंगल है ये मेरा एंगल ऑफ डिप्रेशन है विच इज़ थर्टी डिग्री, तो ये मेरा थर्टी डिग्री है, तो ये हमने मार्क कर दिया, ठीक। अब ये इसके पैरेलल है तो ये ऑल्टरनेट हो जाएगा, तो ये थर्टी है तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी। क्लियर है। अब ये ह-, अ, two poles of equal heights है, तो इसकी हाइट अगर हम एच मान लें तो ये भी कितना हो जाएगा स्टूडेंट, एच हो जाएगा। क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एच। <coughs> ठीक है ना। अब इसको नेम कर देते हैं, अ, के, इसको मान लीजिए एल, ये आपको मान लीजिए एम और ये मान लीजिए एन, ठीक। आप कोई भी अल्फ़ाबेट चूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ से यहाँ तक एट्टी है, इतना डिस्टेंस मुझे नहीं पता है, इतने डिस्टेंस को हम सपोज कर लेते हैं एक्स, क्या है एक्स। तो स्टूडेंट इतना डिस्टेंस कितना हो जाएगा मेरा, मीन्स यहाँ से लेकर ये क्या हो जाएगा एट्टी माइनस एक्स। क्लियर है, क्या हो जाएगा एट्टी माइनस एक्स। आप ध्यान से देखेंगे तो मेरे पास दो फिगर बन गया है, एक ये फिगर है और एक ये, ये फिगर है, यानी दो ट्रायंगल बन रहे हैं, एन के पी ये ऐसे है और ये ऐसे नाइन्टी है, ठीक। एन के पी और पी एल एम, ठीक। चलिए आइए दो फिगर यूज़ करते हैं। पहले तो हमें निकालना है हाइट ऑफ ईच पोल, उसके बाद and the distance of point P from, from the poles, यानी ये डिस्टेंस निकालना है और ये भी डिस्टेंस निकालना है। चलिए आइए फटाफट निकालते हैं। देखिए in triangle N K P, N K P हमने लिया, इसमें क्या होगा टेन सिक्सटी डिग्री क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर एन के है अपॉन बेस, बेस क्या है के पी, टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री, ये एच है एन के और ये एक्स है, तो एच की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से रूट थ्री एक्स। क्या आ गया स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक। अब इस फिगर में आते हैं स्टूडेंट, फिगर नंबर टू देखिए, in triangle P L M, P L M ये फिगर आ गया। देखिए इसमें क्या होगा tan thirty degree, tan thirty degree क्या हो जाएगा देखिए परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बेस कितना है पी एल, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है one upon root three is equal to M L, M L की वैल्यू क्या है H upon P L, P L की वैल्यू क्या है एट्टी माइनस एक्स, ठीक।
क्लियर है? ये मान लीजिए आपका टू है। अब स्टूडेंट अब आप क्या कर सकते हैं, देखिए एच की वैल्यू जो रूट थ्री एक्स आई है उसको यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दीजिए। एच की वैल्यू जो रूट थ्री एक्स आई है उसको हम यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो देखिए हमको क्या मिल जाएगा। देखिए सब्सटीट्यूट पर यहाँ पर लिख देते हैं substitute h is equal to root three x in equation two, ठीक है ना। इक्वेशन टू में इसको सब्सटीट्यूट करने जा रहे हैं, तो देखिए क्या मिल जाएगा, one upon root three is equal to ये हो जाएगा root three x upon eighty minus x, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। चलिए अब आइए नेक्स्ट पेज पे देखिए, देखिए क्या है, one upon root three is equal to root three x upon eighty minus x. Cross multiply कर दीजिए, वन का एट्टी माइनस एक्स में करेंगे तो एट्टी माइनस एक्स आ जाएगा, ठीक। इधर करेंगे तो root three into root three क्या हो जाएगा, रूट नाइन, देख लीजिए ऐसे हो जाएगा, ठीक है ना, रूट नाइन इंटू एक्स। और रूट नाइन का स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या आएगा, प्लस माइनस थ्री आएगा, बट हम पॉजिटिव साइन ले रहे हैं तो यानी मेरा थ्री एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा student, three x. Minus x को इस तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए eighty is equal to three x plus x, eighty is equal to four x, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए एट्टी अपॉन फोर, कितना आ गया स्टूडेंट, ट्वेंटी। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई स्टूडेंट, ट्वेंटी आ गया, ठीक है ना। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम स्टूडेंट? ये मेरा आप देखेंगे एक्स की वैल्यू आई है, <coughs> ठीक है ना, क्लियर है, कोई प्रॉब्लम है स्टूडेंट? नहीं है। अच्छा <coughs> ठीक है ना। अब देखिए एक्स की वैल्यू तो हमने निकाल लिया, अब हमें एक चीज़ और निकालना था which is eighty minus x. देखिए एट्टी माइनस एक्स करिए तो कितना मिल जाएगा, ये is equal to क्या हो जाएगा, एट्टी माइनस, यहाँ पे ट्वेंटी कर दीजिए, ठीक है ना, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी है, क्या आएगा सिक्सटी, ठीक, तो ये सिक्सटी आ गया। अब देखिए ये और हमें क्या निकालना था, height of pole, height of pole, तो हाइट ऑफ पोल अगर देखेंगे तो वो मेरा आया है H is equal to root three into X. क्या आया है? रूट थ्री इंटू एक्स, और एक्स की वैल्यू क्या है? ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा root three into twenty which is equal to twenty root three. तो ये मेरा हो गया हाइट ऑफ पोल। फिर और मुझे निकालना था, अ, distance of point P from the poles. तो देखिए डिस्टेंस फ्रॉम लेफ्ट पोल कितना है, distance of point P from left pole, from left pole. Left pole में देखेंगे तो आपने, आप देखें तो हमने एक्स सपोज किया था और एक्स की वैल्यू क्या है ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी मीटर। ये सारी की सारी, अ, मेजरमेंट हमारी मीटर में दी हुई है, तो ये भी किसमें हो जाएगा स्टूडेंट, मीटर में हो जाएगा। उसी तरह distance of point P, distance of point P from right pole, right pole से कितना हो जाएगा, क्या है देखिए एट्टी माइनस एक्स था, यानी एट्टी माइनस ट्वेंटी कितना है सिक्सटी, कितना हो जाएगा स्टूडेंट सिक्सटी मीटर। क्लियर है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो कि हमने यहाँ पर कंप्लीट किया। अब स्टूडेंट हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, आइए देखिए क्या है। Two men are standing on opposite sides of a tower. They measure the angle of elevation of the top of the tower as 30 degree and 45 degree respectively. Height of tower is 50 meters. Find the distance between the two men. बहुत इजी है स्टूडेंट, देखिए एक टावर है, दो लोग इसके अपोजिट साइड में खड़े हैं, ठीक है ना, दो लोग इसके अपोजिट साइड में खड़े हैं, ठीक। चलिए देखिए, ठीक है ना, <coughs> नेमिंग कर दीजिए पी क्यू आर और एस, ठीक है ना। ये मेरा टावर है जिसकी हाइट 50 दिया हुआ है, तो स्टूडेंट ये कितना है 50, ठीक, ये 90 बोथ साइड, ठीक। Angle of elevation of the top देखिए कितना है 30 और 45, तो ये 30 डिग्री और ये 45 डिग्री।
क्लियर है? निकालना क्या है? Find the distance between the two men, यानी एक मैन यहाँ पर है और दूसरा टावर के अपोजिट साइड है, तो इनके इनके बीच का डिस्टेंस निकालना है, यानी ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस चाहिए और फिर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस चाहिए। ठीक, देखिए तो दो, दो ट्रायंगल बनना है मुझे, ठीक है ना। <coughs> मुझे ये चाहिए, तो हम लोग टेन, टेन का यूज़ करेंगे क्योंकि हमको ये बेस कैलकुलेट करना है। देखना ये क्या हो जाएगा, देखिए in triangle P Q R, P Q और ये स्टूडेंट मेरा एस है तो हम एस लेंगे, आर नहीं है, पी क्यू एस क्या हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा, perpendicular upon base, Q S upon base मेरा पी क्यू है, पी क्यू लिख देंगे। टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट थ्री, तो ये हो जाएगा फिफ्टी अपॉन पी क्यू। ठीक, पी क्यू की वैल्यू क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो फिफ्टी रूट थ्री आ गया, क्या आ गया, फिफ्टी अंडर रूट थ्री। ठीक, क्लियर है। चलिए तो पी क्यू तो मेरा ये आ गया स्टूडेंट। अब देखिए क्या है, हम लोग क्यू आर भी कैलकुलेट कर लेते हैं, क्यू आर कितना आएगा। देखिए दूसरा ट्रायंगल लेते हैं, in triangle S Q R tan forty five degree क्या हो जाएगा, perpendicular upon base, tan forty five की वैल्यू क्या होती है, वन, बेस <coughs> ये मेरा फिफ्टी दे रखा है एस क्यू, बेस मेरा क्यू आर है, क्यू आर इंटू वन करेंगे तो क्यू आर आ जाएगा, तो क्यू आर की वैल्यू क्या आ गई स्टूडेंट, फिफ्टी आ गया, क्या आ गया, फिफ्टी। क्लियर है, क्यू आर की वैल्यू क्या आ गई स्टूडेंट, फिफ्टी आ गई। अब मुझे निकालना है डिस्टेंस बिटवीन टू मेन, तो, तो क्या हो जाएगा देखिए, distance between two men, distance between two men, two men क्या हो जाएगा देखिए, ये क्या हो जाएगा, P Q plus Q R, यही होगा डिस्टेंस। ठीक है, पी क्यू की वैल्यू आप देखेंगे तो फिफ्टी रूट थ्री है, पुट कर दीजिए फिफ्टी अंडर रूट थ्री, ठीक है ना। तो मेरा एक तो आ गया fifty under root three. Clear है स्टूडेंट। अब दूसरा निकाल लेते हैं, प्लस क्यू आर क्या है फिफ्टी, तो फिफ्टी कर दीजिए, ठीक है ना। फिफ्टी कॉमन है, कॉमन ले लीजिए, root three plus one, root three की वैल्यू क्या लेनी है, one point seven three two रख दीजिए, fifty one point seven three two plus one क्या हो जाएगा, fifty into one point seven three two में वन जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, two point seven three two. Clear है, कोई कंफ्यूजन, ठीक है ना। <coughs> मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए क्लियर है स्टूडेंट, आप इसको ईजिली, अ, मल्टीप्लाई करके देख, देख सकते हैं। <coughs> देखिए हम फाइव से कर रहे हैं, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो, कैरी वन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, कैरी वन, फाइव सेवन ज़ा फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो, कैरी वन, फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, कैरी वन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, फाइव टू ज़ा टेन, थ्री थर्टीन, और ये एक ज़ीरो और था, ठीक है ना, one two three, one two three, ठीक है ना, इतना आ गया। तो फाइनल आंसर स्टूडेंट इसका क्या, क्या आ जाएगा, one thirty six point six metre, ठीक है ना, ये आ गया one thirty six point six metre आ गया। तो ये हो गया डिस्टेंस बिटवीन टू मैन कितना आया है, ये आया है, तो लिख दीजिए distance between two man, two man, two man कितना हो जाएगा, one thirty six point six metre. Clear है स्टूडेंट। तो ये क्वेश्चन नंबर और कंप्लीट हुआ है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व स्टूडेंट। स्टूडेंट अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्लियर है स्टूडेंट। अब स्टूडेंट इस क्वेश्चन को देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आइए इसको देखते हैं, ठीक है ना। देखिए, from the top of a tower hundred metre high a man observes two cars on the opposite side of the tower, ठीक है ना। <coughs> चलिए, uh, and in the same straight line with its base with angles of depression 30 degree and 45 degree respectively, find the distance between the cars. Same question है, थोड़ा बस लैंग्वेज डिफरेंट है, ठीक है ना। चलिए पहले तो एक टावर बना लीजिए, ठीक। A man observes two cars, दो कार ऑब्जर्व करता है, ठीक है ना, ऑन अपोजिट साइड्स, यानी एक कार इस तरफ है, दूसरी कार इस तरफ है, क्लियर है। In the same straight line, यानी एक ही स्ट्रेट लाइन में है, with its base angle of depression 30 degree and 45 degree, देखिए, ठीक है ना स्टूडेंट, ये है, क्लियर है। अब student angle of depression, angle of depression का मतलब वो जब टॉप से नीचे, नीचे की तरफ दिखता है तो जो कार से, कार को देखने में जो एंगल क्रिएट हो रहा है कितना है, 30 डिग्री है। तो इसका मतलब है स्टूडेंट, इसका मतलब है ये एंगल कितना है, एक एंगल थर्टी डिग्री है और दूसरा एंगल क्या है, फोर्टी फाइव डिग्री है, ठीक है ना। जब ये थर्टी है तो ये भी क्या हो जाएगा स्टूडेंट, थर्टी हो जाएगा, और ये फोर्टी फाइव है तो ये क्या हो जाएगा, फोर्टी फाइव ये भी हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए नेमिंग कर दीजिए, एम एन ओ और ये पी पॉइंट है, ये नाइन्टी है, ठीक है ना, क्योंकि टावर स्ट्रेट है। अब डिस्टेंस बिटवीन द कार्स निकालना है, यानी हमें चाहिए ये डिस्टेंस, ठीक, और ये डिस्टेंस, हमें दोनों ही डिस्टेंस चाहिए, ठीक है ना, दोनों को दोनों डिस्टेंस में कैलकुलेट करने हैं। क्लियर स्टूडेंट? आइए दो फिगर बन रहा है, देखिए in triangle M N P, इसमें हम निकालेंगे टेन थर्टी डिग्री, क्या हो जाएगा, perpendicular P N upon base M N. Student ध्यान दीजिएगा, एक और टावर की हाइट हंड्रेड मीटर है तो इसको हम लोग मार्क कर देते हैं हंड्रेड, ठीक है ना, ये टावर की हाइट कितनी, हंड्रेड है। क्लियर? देखिए टेन थर्टी की value one upon root three, P N hundred है upon M N, M N की वैल्यू क्या हो जाएगी स्टूडेंट, हंड्रेड रूट थ्री, ठीक है ना। दूसरे में आइए देखिए, in triangle P N O, P N O क्या हो जाएगा, टेन फोर्टी फाइव डिग्री क्या हो जाएगा, perpendicular upon base O N, tan forty five is one, one लिख देंगे, ठीक। पी एन हंड्रेड है अपॉन ओ एन, तो ओ एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, हंड्रेड, क्या आ जाएगी स्टूडेंट, हंड्रेड आ जाएगी। अब क्या निकालना है, <coughs> डिस्टेंस बिटवीन द कार्स, तो क्या हो जाएगा देखिए, distance between the cars, distance between the cars क्या हो जाएगा, is equal to M N plus O N, ठीक। वैल्यू पुट कर दीजिए, एम एन की वैल्यू क्या है, hundred root three plus O N कितना है, हंड्रेड, हंड्रेड कॉमन ले लीजिए स्टूडेंट, <coughs> क्या बच जाएगा, रूट थ्री प्लस वन, रूट थ्री की वैल्यू रख दीजिए one point seven three two plus one. One point seven three two क्या हो जाएगा? वन पॉइंट सेवन थ्री टू में वन जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा? Two point seven three two. Clear है स्टूडेंट? मल्टीप्लाई कर देंगे फटाफट, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए क्या आ जाएगा, टू सेवन थ्री टू और साथ में ये टू ज़ीरो भी है, ये भी आ जाएगा। वन टू थ्री, यानी थ्री नंबर्स के बाद पॉइंट इस तरफ से, ठीक है ना, वन टू थ्री यहाँ पे आ गया। क्या आ गया? यहाँ पर आ गया। तो आप देखें स्टूडेंट फाइनल आंसर क्या आ गया, two seventy three point two. तो यहाँ पे देखिए distance between the cars, distance between the cars, जो कार के बीच का डिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा student, two seventy three point two metre. Clear है? क्लियर है स्टूडेंट? तो स्टूडेंट आपने यहाँ पर देखा कि <coughs> हमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक कंप्लीट किया है, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोई क्वेश्चन दो बार तीन बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। क्लियर है? तो यहाँ तक हमने कंप्लीट किया स्टूडेंट। अब इससे आगे का जो भी प्रॉब्लम्स है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Till then all the students, thank you and have a nice time.